मेरी ये रेसिपी उन चाय लवर्स के लिए है जो चाय के बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं, लेकिन जब हम चाय बनाते हैं तो चाय हमारी हर बार बिल्कुल परफेक्ट नहीं बनती है। आप मेरी इस रेसिपी से चाय बनाएंगे तो इंशाअल्लाह हर बार आपकी बिल्कुल परफेक्ट kadak chai बनकर रेडी होएगी। रेस्टोरेंट एंड ढाबे स्टाइल आपकी बिल्कुल kadak chai बनकर रेडी होएगी। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करें। इंशाअल्लाह आपकी बिल्कुल kadak chai बनकर रेडी होएगी। Hello friends, welcome back to my channel Yasmeen kitchen hub. चलिए देखते हैं किस तरह से हमने इस मज़ेदार से चाय को बनाकर रेडी किया है। उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। सॉस पैन में हम ऐड करेंगे टू टेबल स्पून शुगर। शुगर को हमें करना है कैरेमलाइज। यहाँ पर एक ख़ास बात का आप ध्यान रखिएगा कि हमें यहाँ पर शुगर में सिर्फ हल्का गोल्डन कलर आने तक ही इसे कैरेमलाइज़ करना है। ज़्यादा हमें इसे कैरेमलाइज़ नहीं करना है, नहीं तो हमारी चाय कड़वी बन जाएगी और टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं आएगा। आप देख सकते हैं इसमें हल्का हल्का लाइट गोल्डन कलर आने लगा है। ये देखिए कितना प्यारा सा इसमें लाइट सा गोल्डन कलर आने लगा है। फ्रेंड्स, जब आप एक बार इस रेसिपी से चाय बनाएंगे तो इंशाअल्लाह आपको चाय इतनी पसंद आएगी कि आप हर बार इसी रेसिपी से चाय बनाना पसंद करेंगे। चीनी हमारी कैरेमलाइज हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितना प्यारा सा इसमें गोल्डन कलर आ चुका है। बस हमें इतना ही गोल्डन कलर चाहिए था। इससे ज़्यादा अगर हम इसमें गोल्डन कलर लाएंगे तो हमारी चाय बिल्कुल कड़वी बनकर रेडी होएगी। अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन कप पानी। जैसे ही आप इसमें पानी ऐड करेंगे आप देखेंगे चीनी नीचे जम चुकी है, लेकिन आप घबराइएगा मत। जैसे ही इसमें थोड़ी सी आंच लगेगी, पानी गर्म होगा, चीनी अपना आप मेल्ट हो जाएगी। पानी में अच्छा बॉईल आ चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे one and half cup milk. अच्छी क्रीमी चाय बनाने के लिए आपको यहाँ पर मिल्क का ज़्यादा इस्तेमाल करना होगा। मैं यहाँ पर टोटल दो कप चाय बना रही हूँ। अब हम इसमें ऐड करेंगे one and half teaspoon chai पत्ती। आप किसी भी ब्रांड की चाय पत्ती का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो आप नॉर्मली घर में यूज़ करते हैं उसका इस्तेमाल कर लीजिए। चाय में एक अच्छा बॉईल आ चुका है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी दो से तीन कुटी हुई इलायची। और आप इस तरह से कोई भी करछी ले लीजिए और इस तरह से उसे चाय को चलाते हुए ऊपर से नीचे की ओर फेंटते हुए हमें चाय को बनाना है।
आपने होटल और ढाबे पे देखा होगा कि वहाँ पर चाय इसी तरह से बनाकर रेडी करते हैं। चाय को फेंटते हुए चाय को बनाकर रेडी करते हैं, जिस ऊपर लेकर जाते हैं और ऊपर से नीचे की ओर छोड़ते हुए चाय को बनाकर रेडी करते हैं। इसी तरह से आप अगर चाय बनाएंगे तो इंशाल्लाह आपकी चाय बिल्कुल परफेक्ट कड़क बनकर रेडी होएगी। यहाँ पर आप चाय बनाने में जल्दबाजी तो बिल्कुल मत कीजिएगा। इसी तरह से दो से तीन मिनट फेंटते हुए आप इसकी चाय बनाकर रेडी कीजिए। इंशाल्लाह आपकी बिल्कुल परफेक्ट kadak chai बनकर रेडी होएगी। चाय हमारी रेडी हो चुकी है। मैंने इसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से फेंट लिया था। अब गैस का फ्लेम हम ऑफ कर देंगे और चाय को छान लेंगे। इस पॉइंट पर अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लग रही हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आप मेरी आने वाली कोई भी लेटेस्ट रेसिपी मिस ना कर सकें। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो फैमिली और फ्रेंड के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आप देख सकते हैं पाँच मिनट में हमने कितनी परफेक्ट kadak chai बनाकर रेडी की है। आप मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताइए आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी। मिलते हैं एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।